अस्सलाम वालेकुम। जी बच्चों सिक्स क्लास आप लोग geography की बुक्स ओपन करें पेज नंबर सिक्सटी। कल हम लोग ने जो क्वेश्चन पढ़ा था महवरी गर्दिश ज़मीन की, और इसमें हमने देखा था कि दिन रात कैसे बनते हैं। ये हमने कल हाफ़ क्वेश्चन किया था, आज आगे देखें कि दिन और रात की लंबाई में फ़र्क changing length of days and night कि दिन और रात में जो डिस्टेंस है मतलब फ़र्क है जो, वो उसकी लेंथ में कितना है और क्या है। ज़मीन अपने महवर पर सिक्सटी वन बाय टू के ज़ाविये पर झुकी हुई है। इस झुकाव की वजह से दिन और रात की लंबाई में फ़र्क आता है। ज़मीन का जो हिस्सा सूरज की तरफ झुका होता है वहाँ दिन लंबे होते हैं और जो हिस्सा सूरज से दूर होता है वहाँ दिन छोटे होते हैं। ठीक है, ये बता रहे हैं कि, कि जो ज़मीन है वो अपने महवर से सिक्सटी सिक्स वन बाय टू के ज़ाविये पर कह रहे हैं झुकी हुई है और इस झुकाव की वजह से दिन और रात लंबे होते हैं कि जो ज़मीन का हिस्सा सूरज की तरफ मतलब झुका हुआ है वहाँ पर दिन लंबे होते हैं। और कह रहे हैं कि जो हिस्सा सूरज से दूर होता है तो फिर उस टाइम क्या होता है कि दिन छोटे हो जाते हैं। ये मतलब जैसे रात और दिन हम लोग कहते हैं ना लंबे हो गए हैं, ये इस प्रोसेस से लंबे और छोटे होते हैं। खित्ते इस्तिवा के शुमाल में जब दिन लंबे और रातें छोटी होती हैं तो इस वक्त खित्ते इस्तिवा के जनूब में दिन छोटे और रातें लंबी होती हैं। ठीक है, तो कह रहे हैं कि जब खित्ते इस्तिवा के शुमाल में दिन लंबे और रातें छोटी होती हैं तो इसके जनूब में तो उल्ट होता है, मतलब रातें लंबी और दिन छोटे इस इस्तिवा में दिन छोटे लंबी होती हैं, इस्तिवा के जनूब में छोटे हैं, खित्ते इस्तिवा तकरीबन दिन रात बराबर होते हैं। ओके, बता रहे हैं कि अगर शुमाल में दिन लंबे और रातें छोटी हैं तो जनूब में इसके उल्ट होगा, रातें लंबी और दिन छोटे होंगे। और इसके बाद अगर शुमाल में दिन छोटे और रातें लंबी हैं और जनूब में दिन लंबे और रातें छोटी होती हैं। लेकिन कहते हैं कि जो खित्ते इस्तिवा पर तकरीबन दिन और रात बराबर फॉर्म में होते हैं, वो बराबर रहते हैं। ठीक है बच्चों, ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। कल हमने क्वेश्चन यही किया था ना कि ज़मीन की जो महवरी गर्दिश है वो बयान करें, ज़मीन की हरकत, उसकी महवरी गर्दिश और उसमें दिन और रात का बनना वो बयान करें। कल हम लोगों ने हाफ़ किया था, इसका जो आंसर है वो स्टार्ट से लेकर महवरी गर्दिश मतलब ज़मीन की हरकत यहाँ से लेकर दिन और रात की लंबाई में फ़र्क तक आएगा। कल हम लोगों ने यहाँ तक हाफ़ किया था, आज दिन और रात की लंबाई में फ़र्क, ये जो पैरा है आप लोग ये करें, इसे उसी क्वेश्चन के साथ आप लोग लिख लें, क्वेश्चन पूरा हो जाएगा। इसे लिख लें और इसे याद करें, इसमें कोई मुश्किल नहीं, इसमें सिर्फ यही बताया कि दिन और रात की जो लंबाई है उसमें फ़र्क उनने वाज़ेह किया है। आप लोग इसे याद करें पूरे क्वेश्चन को और इसे अपने कॉपीज़ पर लिखें।